kala pani ki saza अंग्रेजों के टाइम की सबसे भयानक सजा थी, जिसका नाम सुनते ही कैदी थर थर कांपने लगते थे। कैदियों को यहाँ कैद होने से ज्यादा अच्छा लगता था मरना। दरअसल उस समय क्रांतिकारियों को ऐसी कठोर सजा दी जाती थी। यहाँ लाए गए कैदियों का शरीर महज हड्डी का ढांचा बन जाता था। यहाँ जो कैदी रहते थे उन्हें तड़पा तड़पा कर मारा जाता था। ये जेल किसी शहर में नहीं थी, बल्कि समुद्र के बीचों बीच बनी थी। इसे इसलिए समुद्र के बीच में बनाया गया था ताकि चाह कर भी कैदी जेल से बाहर ना भाग पाए। इसके अंदर कैदी बद से बदतर जिंदगी जीने के लिए मजबूर थे। आंकड़ों की माने तो यहाँ पर अस्सी हजार कैदियों को लाया गया था, जिनमें से मात्र तीस हजार ही अपने घर वापस लौट पाए। उन पचास हजार कैदियों के साथ क्या हुआ, इसके बारे में किसी को कुछ भी नहीं पता। लेकिन यहाँ हर एक कैदी के साथ जो कुछ भी होता था उसके बारे में जानकर आपको अंदाजा लग जाएगा कि उन पचास हजार कैदियों के साथ क्या हुआ होगा। चलिए हम आपको बताते हैं कि kala pani ki saza क्या होती है। काला पानी का नाम सुनते ही कैदी क्यों कांपने लगते थे। साथ ही जानेंगे काला पानी से जुड़ी कई रहस्यमय घटनाएं, जिसे सुनकर हर एक भारतीय के आंख में आंसू आ जाएंगे। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। दोस्तों, ये तो हम जानते ही हैं कि अठारह सौ सत्तावन में बहुत बड़ी क्रांति हुई। इस आंदोलन को कमजोर करने के लिए अंग्रेजों ने कई सारी रणनीति बनाई, जिनमें से एक रणनीति ये थी कि वो क्रांतिकारियों को गिरफ्तार कर लेते थे। वो चाहते थे कि इन कैदियों को ऐसी जगह रखा जाए जहां ना तो कोई इन्हें देख सके और ना ही ये किसी को देख सके, जिसके लिए अंग्रेजों ने भारत से दूर अंडमान निकोबार आइलैंड चुना। ये दिन था दस मार्च अठारह सौ अंठावन। अंग्रेजों ने एक हजार क्रांतिकारियों को जहाज में बैठाया और पहली बार इन्हें लेकर अंडमान निकोबार आइलैंड की तरफ बढ़े। कुछ दिनों के बाद ये क्रांतिकारी एक सुनसान द्वीप पर पहुंचते हैं, जहां चारों तरफ खतरनाक मगरमच्छ, सांप, कीड़े और पानी ही पानी नजर आ रहा था। इस जगह को देखकर कैदियों के भी पसीने छूटने लगे थे। जब ये लोग यहाँ पहुंचे तो इन लोगों को कहा गया कि तुम पेड़ काटो। इन लोगों ने पेड़ काट कर अंग्रेजों के लिए कमरे बनाए। इस दौरान इन पर इतना जुल्म होता था कि इस काम को करते करते कई सारे कैदियों की जान भी चली गई, क्योंकि ज्यादातर कैदियों को अपने हाथ से ही पत्थरों को हटाना पड़ता था। इस दौरान कई सारे जहरीले सांप और बिच्छू उन्हें काट लिया करते थे। अंग्रेज ऐसे लोगों का इलाज भी नहीं करवाते थे। इसके अलावा कैदियों के रहने की वहाँ कोई व्यवस्था नहीं थी, उन्हें जमीन पर ही रात बितानी पड़ती थी। जैसे जैसे यहाँ कमरों का निर्माण होने लगा, यहाँ पर कैदियों की संख्या भी बढ़ती चली गई। उसके बाद साल आता है अठारह सौ छियानवे। इसी दौरान cellular jail का निर्माण शुरू होता है। उससे पहले यहाँ पर एक वॉच टावर बनाया गया और उस वॉच टावर पे एक घंटा लगाया गया, जिसे खतरे के समय बजाया जाता था। हैरानी की बात तो ये है कि इस जेल का निर्माण कैदी ही कर रहे थे, जिन्हें कुछ समय बाद इसी के अंदर कैद होना था। इस cellular jail के सात शाखाएं बनाई गईं और हर एक शाखा तीन मंजिला थी। ब्रिटिश हुकूमत ये चाहती थी कि यहाँ पर रहने वाले कैदी एक दूसरे से न मिल पाएं, इसीलिए उन्होंने इस जेल के अंदर सात सौ सेल्स बनाए थे। बताया जाता है कि इस जेल को बनाने के लिए उस समय पाँच लाख रुपए लगे थे। इस जेल में आजादी की चाह रखने वाले हजारों लोगों को कैद कर कर रखा गया। यहाँ पर जो स्वतंत्रता सेनानी कैद रहते थे उन पर बहुत ज्यादा जुल्म होता था, उन्हें यातनाएं दी जाती थी, उनसे कठिन से कठिन काम करवाए जाते थे।
ऐसे काम जो किसी भी इंसान को करना लगभग नामुमकिन होता है। अगर कोई कैदी ऐसा काम करने से मना कर देता था तो उन्हें हथकड़ी लगा दी जाती थी और दीवार के सहारे खड़ा कर दिया जाता था। उसे कई दिनों तक खाना नहीं दिया जाता था। वॉच टावर की मदद से कैदियों पर नजर रखी जाती थी। कैदियों पर इतनी यातनाएं की जाती थी कि कई सारे कैदी पागल भी हो जाते थे। कैदियों के लिए अलग से शौचालय की सुविधा नहीं थी, उन्हें अपने सेल में ही टॉयलेट करना पड़ता था। कैदियों को दो प्लेट दी जाती थी, जिनमें से एक प्लेट का उपयोग कैदी खाना खाने के लिए करते थे और दूसरे का उपयोग शौच के लिए करते थे। इन कैदियों को बिस्तर भी नहीं दिया जाता था, चाहे सर्दी का मौसम हो या फिर गर्मी का मौसम, उन्हें जमीन पर ही सोना पड़ता था, वो भी बिना चादर और बिना कंबल के। इतने जुल्म सहने के बाद जब वो कैदी मर जाते थे तो उनके शरीर पे पत्थर बांधा जाता था और उनके लाश को समुद्र में फेंक दिया जाता था। यहाँ की दर्दनाक यातनाओं को देखकर कई बार कैदी यहाँ से भागने की कोशिश भी करते थे, लेकिन अगर वो भागे तो भागे कहाँ, क्योंकि चारों तरफ गहरा समुद्र था। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि मेहताब और चेतन नाम के दो कैदी यहाँ से भागने में कामयाब हो गए। वो लोग भागकर जंगल में पहुंचे। जंगल में पहुंचकर उन्होंने लकड़ियों को काटकर नाव बनाई और नाव के सहारे वहां से भाग गए। यहाँ के एक कैदी और स्वतंत्रता सेनानी अल्लामा खैराबादी ने इस सजा के बारे में बताया था। यहाँ जेल के हर एक कोठरी में दुख और रोग भरे थे। यहाँ की हवा बदबूदार है और ये पूरा का पूरा जेल बीमारियों का खजाना है। यहाँ मौजूद कैदियों के शरीर पे कई सारे घाव हैं, उनका कोई इलाज नहीं करवाता है। कई सारे कैदी ऐसे भी हैं जिनके घावों में कीड़े लग गए हैं। यहाँ पर जो यातनाएं लोगों को दी जा रही हैं वो दुनिया के किसी भी मुसीबत की बराबरी नहीं कर सकती। हमारा शरीर घाव से छन्नी हो चुका है, ऐसा लिखने वाले खैराबादी की भी उस जेल में मौत हो जाती है। यहाँ पर कैदियों पर इतना जुल्म होता था कि उस जुल्म को सहते सहते या तो कैदी पागल हो जाया करता था या फिर आत्महत्या कर लेते थे। ऐसे ही एक कैदी थे इंदु भूषण राय, जो इन यातनाओं से तंग आ गए थे, जिसके बाद उन्होंने अपने फटे कुर्ते से ही फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। धीरे धीरे ये सभी खबरें पूरे भारत में फैलने लगी, जिसे लेकर पूरे देश और दुनिया में अंग्रेजों की बेइज्जती होने लगी। अंग्रेजों ने इस जेल को 1945 में बंद कर दिया, लेकिन अफसोस की बंद होने से पहले पचास हजार कैदियों ने अपनी जान गंवा दी थी।